नमस्कार दोस्तों, लीड इंडिया लॉ एसोसिएट्स के इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा compoundable offence और non compoundable offence के बारे में, समझौता योग्य अपराध और समझौता अयोग्य अपराध के बारे में। दोस्तों, कई बार ऐसी घटनाएं घट जाती हैं जिसमें आप बहुत इंटेंशनली वो घटनाएं नहीं घटी होती हैं और दोनों पार्टी इस बात के लिए तैयार हो जाती हैं कि हमें कोर्ट कचहरी में मुकदमा नहीं लड़ना है, और उसके बाद से उनके बीच में एक सहमति बनती है कि हम समझौता करके इस मामले को निपटा दें। तो इस वीडियो में आपको यह पता चलेगा कि किस तरह के मैटर में आप समझौता कर सकते हैं और किस तरह के मैटर में आप समझौता नहीं कर सकते हो। crpc 320 स्पष्ट उल्लेख करता है, स्पष्ट तरीके से बताता है कि compoundable offence यानी समझौता करने योग्य कौन-कौन से मुकदमे हैं, और तीन सौ बीस crpc 320 यह भी बताता है कि कौन-कौन से मुकदमे हैं जिसमें समझौता नहीं हो सकता है। मैं आपको स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ जो बेयर एक्ट से लिया हुआ कि crpc का क्या प्रोविज़न है, एक बार इसको देख भी सकते हैं और फिर मैं इसको आपको आसान भाषा में समझाता हूँ। देखिए, दो तरीके से अभी मैं बात कर रहा हूँ समझौता कराने वाले मुकदमों के बारे में। कभी भी समझौता दो तरीके से हो सकता है। एक कि घटना घटी और पार्टी ने आपस में ही, यानी दोनों ही पक्षों ने आपस में ही समझौता कर लिया और समझौता करके उसके बारे में अगर न्यायालय में मामला चल रहा है तो न्यायालय को सूचित कर दिया। और एक दूसरा मामला होता है कि दोनों ही पार्टी इच्छुक हो गए कि हमें समझौता करना है, उसके बाद वो न्यायालय में गए और न्यायालय जब अनुमति देता है उसके बाद से वो आपस में कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हैं और फिर मामला खत्म होता है। पहले वाले केस में जहां समझौता होने योग्य अपराध होता है वो जैसे मानहानि के मामले हो गए, साधारण मारपीट हो गए, इस तरह के जो मामले होते हैं, जो एडल्ट्री हो गया, इस तरह के मामले जो कि सामान्य बहुत आपराधिक, बहुत ही गंभीर किस्म के अपराध नहीं माने जाते हैं, ऐसे अपराध आते हैं जिसमें दोनों ही पार्टी आपस में मिलकर कॉम्प्रोमाइज़ कर लेते हैं और न्यायालय को सूचित कर देते हैं। लेकिन ऐसे मामले जो थोड़े गंभीर होते हैं, जैसे चोरी का मामला हो गया, जैसे आप आ, किसी महिला पे आपने बहुत अटैक कर दिया, बहुत आ, बुरी तरह से अटैक कर दिया गया है, लेकिन वो बहुत गंभीर अटैक, थ्रेट टू लाइफ नहीं है।
या फिर आपने कोई किसी तरह का फ्रॉड कर दिया, किसी भी तरीके से फ्रॉड का आपके ऊपर आरोप लग गया, तो ये ये भी अपराध जो होते हैं वो कंपाउंडेबल होते हैं, यानी इनमें भी समझौता हो सकता है। लेकिन कंडीशन ये है कि ये जो समझौता होगा वो न्यायालय के अनुमति से होगा, और ये वही न्यायालय होगा जहाँ पे आपका मुकदमा चल रहा है, उसी न्यायालय में आपको जाना होगा, वहीं से परमिशन लेना होगा। जब न्यायालय आपको परमिशन देगी तो फिर दोनों पार्टी सहमति से समझौता करके न्यायालय को सूचित करेंगे। इसमें जो आरोपी होते हैं, समझौता के बाद से उनका स्टेटस वही होता है जो कि एक व्यक्ति केस में बरी होने के बाद से स्टेटस पाता है, यानी कि वो गिल्टी नहीं था का स्टेटस उसको मिलता है। दूसरी बात, जो नॉन compoundable होते हैं, यानी कि ऐसे अपराध जो समझौता योग्य नहीं होते हैं, ऐसे मामले जो पुलिस के द्वारा यानी स्टेट के द्वारा रजिस्टर्ड किए जाते हैं, नंबर वन, और स्टेट के द्वारा जो रजिस्टर्ड किया गया स्टेट फाइट करती है और गंभीर किस्म के अपराध होते हैं जिसमें दंड देना आवश्यक होता है, वो मामले जो होते हैं वो नॉन compoundable होते हैं, समझौता अयोग्य मुकदमे होते हैं या मामले होते हैं जिसमें किसी भी तरीके से चाहे पार्टी में सहमति ही क्यों ना हो जाए, किसी भी तरह का कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया जा सकता है। जैसे मान लीजिए एक ही परिवार के अंदर किसी दुर्घटनावशी हत्या हो जाए किसी की, तो चाहे परिवार के दोनों ही पक्ष राजी क्यों ना हो जाए कि हमारे घर ही की बात है, हमने गलती से हत्या एक परिवार के दूसरे सदस्य की हो गई, इस मामले को हम ख़त्म करना चाहते हैं, तो भी ये ख़त्म नहीं होगा, इसमें स्टेट फाइट करेगी और जो हत्यारा है उसको दंड अवश्य दिया जाएगा। तो आपको ये भेद मालूम चल गया होगा। कई लोग ऐसे होते हैं जिन्हें ये पता नहीं होता है कि ये compoundable मामला है, समझौता योग्य मामला है, और ये नहीं जानकारी होने की वजह से वो कोर्ट में जाते रहते हैं, डेट पे डेट पे जाते रहते हैं, जबकि अगर उन्हें मालूम हो तो अपोजिट पार्टी से बात करके, जो दूसरी पार्टी है उससे बात करके, उसको जो भी नुकसान हुआ है उसकी भरपाई करके उस केस का निपटारा कर सकते हैं। तो आप अगर इस तरह के मुकदमे में फंसे हुए हैं और आपके ऊपर भी कोई गंभीर आरोप लगे हैं जिसमें समझौता हो सकता है, तो आप दूसरी पार्टी से बात करके उस मैटर को ख़त्म कर सकते हैं और आप नॉट गिल्टी का स्टेटस आपको मिल सकता है कि आप गिल्टी नहीं हैं, और ये आपके लिए बहुत राहत की बात हो सकती है। इससे संबंधित अगर आपको किसी भी तरह की और जानकारी चाहिए तो आप हमारे वीडियो पर कमेंट करें और हमारे हेल्पलाइन नंबर पर कॉल करें। निश्चित रूप से हम आपको सपोर्ट करेंगे। धन्यवाद।